हेलो फ्रेंड्स, कोविड महामारी के बीच में एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ हमारे पास है कि drug controller general of India ने एक दवा अप्रूव की है 2DG। DRDO की 2DG जो दवा है इसे इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूव कर दिया गया है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद है, हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है कोविड से रिलेटेड तो आप उसे कमेंट ऑप्शन में हमारे पूछ सकते हैं। तो DRDO की 2DG दवा को अप्रूव कर दिया गया है इमरजेंसी यूज़ के लिए। जो 2DG है उसका मतलब है टू डी ऑक्सी डी ग्लूकोज, जिसे कि defence research and development organisation DRDO की लैब में इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर मेडिसिन ने डॉक्टर रेड्डीज लैब की मदद से तैयार किया है। इस दवा का टोटल तीन ट्रायल हुआ है। जो तीन ट्रायल हुए थे उसमें जो सबसे पहला ट्रायल था वो शुरू हुआ था मई 2020 में और ख़त्म हुआ था अक्टूबर 2020 में। जो फर्स्ट फेज़ का ट्रायल था उसमें ये देखा गया था कि ये दवा पेशेंट्स पर सुरक्षित है, मतलब जो कोरोना के मरीज़ हैं उन पर सुरक्षित है और रिकवरी रेट भी बहुत ही फास्ट हो जाती है। इसके अलावा जो फेज़ टू ट्रायल था उसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया था, फेज़ टू ए और फेज़ टू बी। इसमें टोटल 110 पेशेंट को शामिल किया गया था, मतलब 110 कोरोना के मरीजों पर इसका ट्रायल हुआ था। जो फेज़ टू ए था उसमें छः हॉस्पिटल के कोरोना मरीजों को शामिल किया गया था, वहीं फेज़ टू बी में 11 कोविड हॉस्पिटल के पेशेंट्स को शामिल किया गया था। इसके बाद जो थर्ड फेज़ ट्रायल था वो दिसंबर 2020 से मार्च 2021 तक चला था, जिसमें कि करीब 220 पेशेंट शामिल थे। इन तीनों ही ट्रायल में देखा गया कि ये दवा कोविड के मरीजों पर सुरक्षित है और जो सबसे अच्छी बात थी कि इसमें रिकवरी फास्ट थी और ये विद इन थ्री डेज़, मतलब तीन दिनों के अंदर ही patient को ऑक्सीजन की डिपेंडेंसी कम कर देती है, मतलब जो ऑक्सीजन पर निर्भरता है वो कम करके 42 परसेंट से 31 परसेंट तक ला देती है, मतलब 42 परसेंट से 31 परसेंट तक आ जाता है। इस दवा का ट्रायल देश के 27 कोविड हॉस्पिटलों में हुआ है। इसके साथ ही दिल्ली, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु शामिल हैं। इस दवा को लेना कैसे है, कंज्यूम कैसे करना है? ये दवा एक पैकेट में पाउडर के फॉर्म में आती है, उस पाउडर को पानी में घोल के और फिर कोविड पेशेंट्स को दिया जाता है। अब समझते हैं इस दवा के फ़ायदे क्या क्या हैं। ये दवा ऑक्सीजन की निर्भरता को कम करता है, इसके साथ ही रिकवरी फास्ट करता है और आरटीपीसीआर रिपोर्ट को निगेटिव करता है। तो DRDO की ये 2DG दवा अप्रूव हो गई है अभी इमरजेंसी यूज़ के लिए। उम्मीद है कि जल्दी ही ये आम पेशेंट्स के लिए भी शायद अप्रूव कर दिया जाए। इसके साथ ही इस दवा का अभी तक रेट कुछ भी डिसाइड नहीं हुआ है कि ये कितने में मार्केट में मिलेगी। फिलहाल ये दवा उन पेशेंट्स में यूज़ किया जाएगा जो गंभीर रूप में है, मतलब इमरजेंसी की कंडीशन में है, जिन्हें कि रेमडेसिविर जैसी महंगी दवाइयाँ देने की ज़रूरत पड़ रही है, उस लेवल के इमरजेंसी ड्रग्स की ज़रूरत पड़ रही है। इसके साथ ही जो इस दवा का प्रोडक्शन रेट है वो भी तेज़ हो सकता है क्योंकि ये बहुत ही कम टाइम में बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाई जा सकती है। तो ये थी DRDO की anti covid drug 2DG। जल्दी मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, घर पे रहें। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।